हे गाइस आज की वीडियो में हम कवर करेंगे novel The Catcher in the Rye जिसे लिखा है J.D. Salinger ने। अब J.D. Salinger का पूरा नाम था जेरोम डेविड Salinger और ये जो नॉवल है पब्लिश हुई थी 1951 में। अब सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो लिखी गई थी नॉवल, ये सब इंटेंडेड की गई थी एडल्ट्स के लिए, लेकिन इसे सबसे ज़्यादा एडोलसेंस ने पढ़ा, क्योंकि जो इसके थीम थी उसकी वजह से। इसके थीम में है एलियनेशन, अकेलापन, जो कि एडोलसेंस की एक प्रॉब्लम होती है, इसीलिए इसे एडोलसेंट ने ज़्यादा पढ़ा। अब ये जो नॉवल है, ये जिस फॉर्म में लिखी गई है उसका नाम है बिल्डुंग्सरोमन नॉवल। अब इसमें ऐसा होता है इस नॉवेल्स में कि जो कैरेक्टर होता है, इसका मेन कैरेक्टर, उस, उसकी जो जर्नी है और जो नॉवल के प्लॉट की जर्नी है वो एक साथ बिल्डअप होती है। और आज हम इसको अपनी वीडियो में कवर करेंगे। इस तो स्टार्ट करते हैं। ये जो नॉवल स्टार्ट होती है साउदर्न कैलिफोर्निया में, जिसकी सेटिंग रखी गई है और टाइम पीरियड है 1900। अब एक बच्चा है जो इस चीज़ को शुरू करता है, जिसकी उम्र है 16 साल, और वो इस चीज़ को यहाँ पर अपनी कहानी को बताता है। ये ओपन होती है एक सैनिटोरियम में, जहाँ पे एक लड़का है जिसका नाम है होल्डन, जिसकी उम्र है 16 साल। वो रिकवर हो रहा है अपने मेंटल ब्रेकडाउन से। अब यहाँ पर हमें पता नहीं है उसका ब्रेकडाउन क्यों हुआ था, लेकिन अब वहाँ पर क्योंकि ये सैनिटोरियम में है और यहाँ से उसकी जर्नी स्टार्ट होती है। अब वो बताता है अपने फ्लैशबैक के बारे में कि जब वो लास्ट टाइम क्रिसमस से पहले का जो वीकेंड था वो उसका कैसा रहा था, और यही उसकी जो लाइफ है, लाइफ से रिलेटेड कुछ दिन है, इसी में ये पूरी नॉवल कवर हो जाती है। अब इस बच्चे का पूरा नाम है हॉल्डन कॉलफील्ड और ये एक 16 साल का अमेरिकन बॉय है जो कि बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव है और इसे फिर से निकाला जा रहा है इसके स्कूल से, जिसका नाम है पेंसी प्रेप स्कूल। अब यहाँ पर यह जानने की ज़रूरत है कि इसे पहले भी दो तीन स्कूलों से निकाला गया है क्योंकि ये फेल हो जाता है अपने सब्जेक्ट्स में, और इस बार फिर से ये कुछ सब्जेक्ट्स में फेल है, जिसकी वजह से यहाँ से इस, यहाँ से भी इसे निकाला जा रहा है। अब ये जाने से पहले, अब ये अपनी कहानी बता रहा है, तो अब ये जाने से पहले सोचता है कि ये एक बार अपने हिस्ट्री टीचर, जिनका नाम है मिस्टर स्पेंसर, उनको गुड बाय करना चाहता है, उनके घर पे जाके उन्हें गुड बाय बोलने जा रहा है। अब जब वो जा रहा होता है रास्ते में, तब वो ये सारी चीज़ें हमें बताता है। अब जो मिस्टर स्पेंसर हैं वो बीमार हैं, और जब वो उनसे मिलता है तो जो मिस्टर स्पेंसर हैं वो अपने आप को जस्टिफाई करते हैं कि उनके पढ़ाने के बाद भी जो होल्डन है वो उनके सब्जेक्ट में फ़ेल हो गया है, हिस्ट्री एग्ज़ाम में फ़ेल हो गया है। और यहाँ पर वो इस बच्चे की मिस्टेक्स भी बताते हैं, लेकिन जो होल्डन है अब वो थोड़ा थोड़ा बोर होने लगा है और अनॉयड होने लगा है, तो वो मौका पाते ही वहाँ से निकल जाता है अपने टीचर को गुड बाय बोलकर। अब जब होल्डन अपने रूम में वापस आता है, क्योंकि स्कूल में रहता है, हॉस्टल है वो, तो यहाँ पर जब वो वापस आता है वो पढ़ना शुरू कर देता है। तो यहाँ पर एक लड़का है जो उसी के डोमेट्री में रहता है।
और बहुत ही इनसेंसिटिव है। इसकी बात करें हमने होल्डन की कि वो सेंसिटिव है, लेकिन जो एक्ली है वो इनसेंसिटिव है। वो उसे पढ़ने नहीं देता, उसे डिस्टर्ब करता रहता है। और थोड़ी ही देर में एक लड़का और आता है जिसका नाम है स्ट्रेडलेटर। अब जो स्ट्रेडलेटर है वो होल्डन का एक स्मार्ट सा गुड नेचर हैंडसम उसी का रूममेट है जो उसे ज्वाइन करता है। वो बताता है कि वो इस इवनिंग में एक लड़की के साथ डेट पर जा रहा है और इसीलिए, और जो होल्डन है वो उसके लिए एक इंग्लिश एसे लिखे, उसकी इंग्लिश क्लास के लिए एक एसे लिखे, और अगर वो ऐसा लिखेगा और उसे पसंद आया तो वो उसको अपनी डेट के बारे में बताएगा। अब जो होल्डन है वो एग्री कर जाता है इस बात पे, लेकिन वो जेलस है क्योंकि जिस लड़की के साथ वो डेट पर जा रहा है उसका नाम है जेन, और जो जेन है वो लॉन्ग टाइम से इसकी फ्रेंड रह चुकी है होल्डन की, और होल्डन भी कहीं ना कहीं उसे पसंद करता है। लास्ट समर ही उसे उससे प्यार हुआ था। अब जो होल्डन है वो एक, एक तन्हा इवनिंग को स्पेंड करता है नियर बाय टाउन में ही, और वो जब दोबारा से अपने रूम पर आता है वो एक ऐसे लिखता है अपने फ्रेंड लिखता है बेसबॉल ग्लव्स के बारे में और एली के बारे में। तो एली जो है वो उसका डेड ब्रदर है। अब जब वो स्ट्रेडलेटर वापस आता है तो वो कहता है कि जो होल्डन का एसे था वो अच्छा नहीं था और इसीलिए वो उसे कुछ भी नहीं बताएगा उसकी डेट पर क्या हुआ, जिसकी वजह से होल्डन गुस्सा हो जाता है और दोनों के बीच में लड़ाई होती है। और इसका एंड ऐसा होता है कि जो होल्डन है वो हार जाता है और उसे पिटाई पड़ जाती है। अब जो होल्डन है वो डिसाइड करता है कि वो यहाँ से चला जाएगा, मिड टर्म जो ब्रेक होने वाले थे उसका वेट नहीं करेगा। अब बात यह है क्योंकि इसे यहाँ से भी निकाला जा रहा है तो ये सोचता है कि जब ये लोग निकाले मैं उससे पहले ही यहाँ पे चला जाऊँ। अब ये क्या करता है, वहाँ से एक ट्रेन ले लेता है न्यूयॉर्क के लिए, और वहाँ पर ट्रेन में वो एक औरत से मिलता है, एक मदर से मिलता है जो कि उसकी रू-, एक क्लासमेट की मदर होती है। और यहाँ पर एक ये झूठी कहानियाँ सुनाता है उनको कि आपका बेटा कितना ग्रेट है, कितना पॉपुलर है। अब जब वो न्यूयॉर्क में जाता है, तो अब ये घर नहीं गया, न्यूयॉर्क गया है क्योंकि ये सोचता है कि घर वालों को पहले कॉल-, स्कूल वाले इन्फॉर्म करें कि इसे निकाल दिया गया है या फिर जो भी है, तब ये वहाँ जाए। तो अभी इसके पास कुछ दिन है तो ये न्यूयॉर्क घूमना चाहता है, तो वो जाता है और एक होटल में रह जाता है घर जाने की बजाय। ये यहाँ पे इरिटेट होने लग जाता है कि रात ज़्यादा हो गई है जब यहाँ पर ये पहुँचा, और वो अपनी सिस्टर को कॉल नहीं कर सकता जिसका नाम है फोबी। अब जो फोबी है वो 10 साल की है, जो उसकी इसकी सिस्टर है और अपने पेरेंट्स के साथ ही रहती है। अब जो हो-, जो होल्डन था वो जो उसकी रात थी वहाँ पर होटल में वो रेस्टलेस थी और इसीलिए वो एक बार में चला जाता है वाइन पीने के लिए। लेकिन वहाँ पर जाकर वो अपनी एज की वजह से वहाँ पर वाइन नहीं पीता है। लेकिन कुछ गर्ल्स का एक ग्रुप था जहाँ पर वो फ्लर्ट करने लग जाता है और फिर भी वो अपने आप को प्रूव नहीं कर पाता और यहाँ पर भी वो फेल हो जाता है।
अब इस टाइम पे भी जो होल्डन है वो सोच रहा होता है जेन के बारे में और अब वो एक नाइट क्लब में जाता है और जब नाइट क्लब से वापस आके वो होटल जा रहा होता है तो वहाँ पर उसे एक लिफ्ट मैन मिलता है जो कि उसे बताता है कि वो उसके लिए एक प्रोस्टिट्यूट का अरेंजमेंट कर देगा उसके रूम में, लेकिन उसके लिए उसे कुछ पैसे चाहिए होंगे। अब थोड़ी देर बाद उसके रूम में एक लड़की आती है जिसका नाम है सनी और वो एक प्रोस्टिट्यूट है। लेकिन जब वो उसे देखता है तो वो बताता है उसे कि उसकी कोई भी डिज़ायर नहीं है उसके साथ सोने की और यहाँ पर जो सनी है वो थोड़ी सी पजल्ड हो जाती है और गुस्सा हो जाती है और उसके बोलने पर वो उसे पैसे भी दे देता है, हालाँकि उसने मना कर दिया कि उसके साथ नहीं सोएगा। अब जब वो अपने रूम में होता है, वो स्मोक करता है और फिर थोड़ी देर बाद जो लिफ्ट मैन है और जो सनी है, दोनों अंदर आते हैं और उसके साथ लड़ाई झगड़ा करते हैं, उसे हिट करते हैं और उसके वॉलेट से ज़बरदस्ती उसके पैसे निकाल लेते हैं और अब जो होल्डन है वो फिर से एक बार मिसरेबली अपने बेड पर पड़ा हुआ है। अब अगली सुबह होती है, जो होल्डन है वो कॉल करता है एक लड़की को जिसका नाम है शैली, जिसका नाम है सैली और उसके साथ एक डेट फिक्स करता है। सैली उसकी एक्स गर्लफ्रेंड थी। अब वो उसके साथ डेट फिक्स करता है, लेकिन वो उसे ज़्यादा पसंद नहीं करता, लेकिन वो अकेला फील कर रहा है तो उसे किसी की कंपनी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अब ये ब्रेकफास्ट करने के लिए जाता है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन और यहाँ पर वो देखता है दो नन है तो ये वहाँ पर थोड़ी सी चैरिटी करता है और उसके बाद ये ब्रॉडवे चला जाता है कुछ खरीदने के लिए, कुछ टिकट्स खरीदने के लिए, ताकि वो जब डेट पर जाए तो वहाँ पर वो मूवी देख सके। और साथ में ही वो एक रिकॉर्ड खरीदता है जिसे कि वो सोचता है वो अपनी बहन को दे देगा और वो यहाँ वहाँ घूमने लग जाता है। ये सोचकर कि शायद वो अपनी सिस्टर से मिल ले, शायद उसे बाय चांस ही उसकी सिस्टर दिख जाए, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है। अब जो शैली है वो आ जाती है और यहाँ पर जो होल्डन है उसकी मिक्स्ड फीलिंग है, वो उसे ज़्यादा पसंद नहीं करता, पर फिर भी वो उसके यहाँ डेट पे आया हुआ है। अब उसके साथ ही एक लड़का आता है, थोड़ी देर बाद एक यंग कॉलेज बॉय आता है और वो उससे बात करने लग जाता है। तो जो होल्डन है उसे बहुत जेलस होता है, बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है ये सब देख के, वो अनॉयड हो जाता है। और जब थिएटर में प्ले ख़त्म हो जाता है तो वो उस लड़की के साथ एक लड़ाई में इन्वॉल्व हो जाता है, उसके साथ लड़ाई करने लग जाता है और उसका एंड होता है कि जो लड़की है वो रो के वहाँ से चली जाती है और ये फिर से अकेला रह जाता है अपने एंगर के साथ। अब जो होल्डन है वो एक बार में जाता है जहाँ पर उसे एक ओल्ड स्कूल फ्रेंड मिलता है जिसका नाम है कार्ल ल्यूज। वो एक इंटेलिजेंट यूथ है, लेकिन यहाँ पर भी जो होल्डन है इसकी वहाँ से भी लड़ाई हो जाती है और उसे फिर से कोई ऑप्शन नहीं है इसके पास। और अब ये कॉल करके जो शैली है उससे अपोलोजाइज करता है, उसे माफ़ी माँगता है उसके बिहेवियर के लिए। अब ये सेंट्रल पार्क जाता है फिर से, जहाँ पर इसे अपनी बहन से मिलना था, फॉबी से, और वहाँ पर जो इसने रिकॉर्ड खरीदा था उसके लिए वो वहाँ पर उसे ड्रॉप कर देता है। अब जो होल्डन है वो अपनी सिस्टर से मिलना चाहता है तो वो अपने घर में घुस जाता है। वो छुपता छुपाता अपने घर में जाता है ये सोचकर कि उसके पेरेंट्स ना हो। जो फॉबी है वो उसे बताती है कि उसके पेरेंट्स घर पर नहीं हैं और यहाँ पर वो पूछती है कि वो बनना क्या चाहता है अपनी लाइफ में, क्योंकि इस बार फिर से लगता है उसे स्कूल से निकाल दिया गया है और वो हर सब्जेक्ट में फेल हो गया है।
अब यहाँ पर जो होल्डन है वो बताता है कि जो उसकी फैंटेसी है वो है कि वो बनेगा The Catcher in the Rye. अब यहाँ पर बात आती है कि जो टाइटल है उसका यूज़ किया गया है तो ये बोलता है कि मैं इंस्पायर हुआ हूँ इस चीज़ से क्योंकि मैंने एक बच्चे को एक, एक गाना गाते हुए सुना था। तो यहाँ पर जो फॉबी है वो बताती है कि ये कोई गाना नहीं है बल्कि लाइंस है जो रॉबर्ट बर्न्स की एक पोयम है। वो बोलता है कि वो कैचर इन द राय बनना चाहता है जो बच्चे अपनी इनोसेंस खो देते हैं ये उनको सेव करना चाहता है। कैचर इन द राय का मतलब होता है कोई ऐसा इंसान, एक ऐसा पर्सन जो बच्चों को सेव कर सके जो किसी क्लिफ से गिर रहे हों। यहाँ पर क्लिफ का यूज़ किया गया है, जो उनकी इनोसेंस होती है वो ख़त्म हो जाती है जब वो अडल्टहुड में जाते हैं। तो यहाँ पर वो बोलता है कि वो यही बनेगा, वो बच्चों को सेव करेगा और जो मेनली जो इनका डिस्ट्रेस होता है उन सब के लिए उन्हें बचाएगा। अब थोड़ी ही देर बाद जो होल्डन है वो अपने एक टीचर को कॉल करता है, जिस इंग्लिश टीचर को कॉल करता है जिसका नाम है एंटोलिनी, जो उसके इंग्लिश टीचर हैं, और अरेंजमेंट करता है कि रात में वो वहाँ रुक सके क्योंकि वो अपने घर में नहीं रुकना चाहता। अब जो होल्डन के पेरेंट्स हैं वो वापस आ जाते हैं और अब वो वहाँ से मैनेज करता है भागने की और वहाँ से चला जाता है, उसके पेरेंट्स उसे देख नहीं पाते। अब जो एंटोलिनी है वो उसके घर पर जाता है तो वो और उसकी वाइफ उसे अच्छे से welcome करते हैं, ग्रीट करते हैं। टीचर थे वो होल्डन को बताते हैं कि इस जैसे जो डायरेक्शनलेस बच्चे होते हैं और कंफ्यूज होते हैं उनके साथ बहुत ही बुरा होता है, डेंजरस हो सकती है उनके स्टेज, उनका जो सिचुएशन है वो। अब रात हो जाती है ये सब बात होते होते और जो होल्डन है वो सो जाता है और जब वो सो जाता है तो वो उठता है एक चीज़ से कि जो एंटोलिनी है वो उसके सर पर हाथ फेर रहे हैं और यहाँ पर उसे लगता है कि जो उसके टीचर हैं वो एक होमोसेक्सुअल हैं और इसीलिए वो वहाँ से भाग जाता है। अब जो होल्डन है वो यहाँ से घर से चला जाता है गुस्से में और अब उसे क्या करना है, वो रात में चला गया है तो उसे अपनी आधी जो रात थी वो कहीं बाहर ही बितानी पड़ेगी। तो वो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन चला जाता है ताकि वो वहाँ पर अपनी आधी जो बची हुई रात है वहाँ पर रह सके। अब नेक्स्ट मॉर्निंग होती है तो वो सिटी में जाता है, वहाँ पर थोड़ा सा घूमता है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा टायर्ड है और उसको हैंगओवर हो रखा है। अब वो सोचता है कि वो कुछ कहीं पर रूरल एरिया में जाएगा जहाँ पर उसे थोड़ी सी पीस और थोड़ी सी क्वाइटनेस मिल सके, जहाँ पर वो शांति थोड़ी देर रह सके। और जब वो वहाँ से हट रहा होता है, जा रहा होता है, तो वो सोचता है कि वो एक बार अपनी बहन को फिर से गुड बाय बोल दे, उसका लास्ट गुड बाय होगा वो। और वो एक नोट लिखता है उसके स्कूल में और उसे बोलता है कि वो उससे आके लंच पर मिले, म्यूजियम में एक लंच ऑर्गेनाइज करेंगे वो दोनों, उसमें उसे कंपनी दे। अब जो उसकी बहन है वो वापस आती है तो वो अपना पूरा लगेज लेके आती है। वो बोलती है कि वो भी उसके साथ जाएगी न्यूयॉर्क, उसे भी उसके साथ जाना है, लेकिन वो मना कर देता है और वो उसका दिल रखने के लिए उसे एक जू में ले जाता है जहाँ पर वो उसको राइड करवाता है अलग अलग तरीके से। और वहाँ पर वो देखता है कि जो उसकी सिस्टर है फॉबी, वो कितनी ज़्यादा खुश है, उसके जो फेस है उसका कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है और जो चाइल्डहुड है उसका जो इनोसेंस है वो भी बनी हुई है।
और यहाँ पर आके जो फ्लैशबैक की कहानी चल रही होती है वो ख़त्म होती है और अब पता चलता है कि जो होल्डन है, जो स्टार्टिंग में एक सैनिटोरियम में था जहाँ पर उसका मेंटल ट्रीटमेंट चल रहा था, दोबारा से कहानी वहीं आ जाती है जहाँ पर वो बताता है कि ये उसका वीकेंड था क्रिसमस से पहले का, कि उसने कैसे उस वीकेंड को बिताया है और अब वो सैनिटोरियम में है और उसका जो ब्रदर है वो भी उसे विजिट करता रहता है। और इसके साथ ये नॉवल यहाँ पर ख़त्म हो जाए। हम इसमें बात करेंगे इसके टाइटल की, तो टाइटल है The_Catcher_in_the_Rye। तो इसका मतलब होता है एक ऐसा पर्सन, कोई भी ऐसा पर्सन जो बच्चों को सेव कर सके from falling off a cliff. और यहाँ पर बात हुई है क्लिफ इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो बच्चे होते हैं वो एडल्टहुड में जाते हैं एडोलेसेंस के बाद, तो वो अपनी इनोसेंस को खो देते हैं, उनकी जो इनोसेंस है वो ख़त्म हो जाती है और जो मैच्योरिटी होती है वो अपने साथ सैडनेस और जो डिस्ट्रेस है उसे भी लेकर आती है। अब यहाँ पर वो जब अपनी सिस्टर को देखता है कि वो कितनी ज़्यादा खुश है, चाइल्ड लाइक उसका फेस है, बिहेवियर है, तब वो सोचता है कि वो एक successful catcher in the राई बन गया है, क्योंकि उसने एक लड़की को कम से कम, सभी को नहीं पर एक बच्चे को उसने खुश किया है, उसकी जो इनोसेंस है उसके फेस पर उसने देखी है। और ये जो नॉवल है ये एक बिल्डुंग्सरोमान नॉवल है जिसमें एक कैरेक्टर जो है उसकी जो साइकोलॉजिकल ग्रोथ होती है वो नॉवल के प्लॉट के साथ डेवलप होती है। जैसे स्टार्टिंग में हमने देखा कि वो कितना ज़्यादा डिस्ट्रेस था, लेकिन जैसे जैसे स्टोरी बिल्डअप होती है, प्लॉट बिल्डअप होता है, वैसे वैसे जो होल्डन था उसके बिहेवियर में भी चेंज आने लग गया और लास्ट में जाके उसने सोचा कि वो कैचर इन द राई बनेगा ताकि वो बच्चों को सेव कर सके। और at the end of the novel वो देखता है, वो इस चीज़ को फील करता है कि वो एक सक्सेसफुल रहा क्योंकि उसने अपनी बहन के फेस पर उस चाइल्ड लाइक इनोसेंस को देखा है। और इसी के साथ ये नॉवल यहाँ पर खत्म हो जाती है। और I really hope that you like the video, and if you like the video then make sure that you hit the like button and do subscribe my channel. Thank you.
और इसी के साथ ये वीडियो यहाँ पर ख़त्म होती है। For more videos related to English MEG including novel, fiction, poetry and short story, must pay a visit to our channel playlist. Thank you.